Welcome to next exam. आज है 28 दिसंबर 2022 और 28 दिसंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में महामारी की तैयारी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? तो अभी 27 दिसंबर को महामारी की तैयारी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये लास्ट ईयर शुरू किया गया था। यूनाइटेड नेशन और WHO ने मिलकर लास्ट ईयर यानी कि 2021 में महामारी की तैयारी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाने की शुरुआत की थी। तब से ये 27 दिसंबर को मनाया जाता है। इस बार भी ये 27 दिसंबर को मनाया गया है। तो ये आपको याद रखना है। कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से ये शुरू हुआ था और अब हर साल ये 27 दिसंबर को महामारी की तैयारी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाएगा। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो दिसंबर में अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे बिल्कुल सीक्वेंस में लिख दिए हैं। आप वीडियो को एक बार पॉज करिए और दिसंबर के सारे इंपॉर्टेंट डे बिल्कुल सीक्वेंस में रिवाइज करिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य का धर्मदाम भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बना है? तो धर्मदाम ये केरल के मुख्यमंत्री का निर्वाचन क्षेत्र है और यहाँ पे अब हर गांव में लाइब्रेरी है। तो ये भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बना। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। केरल के चीफ मिनिस्टर पिनरई विजयन का निर्वाचन क्षेत्र है धर्मदाम। अब ये भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बना है।
अब केरल, तो ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन। और केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान ने ही अभी केरल में वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की थी। अभी केरल सरकार ने मल्लिका साराभाई को केरल कला मंडल का कुलपति नियुक्त किया है। केरल ने वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट में रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड जीता। केरल सरकार स्टार्टअप्स को तकनीकी लाइसेंस लागत की प्रतिपूर्ति करेगी और पूरे राज्य में सोने की एक समान कीमत वाला राज्य केरल बना है। अच्छा, केरल की बात है, केरल में अनाईमुड़ी सोलर नेशनल पार्क है, मत्तिकेट्टम सोलर नेशनल पार्क है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। अच्छा, केरल में शांत घाटी है और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में जियो की 5G service शुरू हुई है? तो अभी आंध्र प्रदेश में जियो की 5G service शुरू हुई, तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब आंध्र प्रदेश, तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी। और आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंद्रन। अच्छा, आंध्र प्रदेश जब भी आप सुनते हो माइंड में सबसे पहले क्लिक करना चाहिए कि भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। अभी अग्निकुल कॉस्मोस ने भारत का पहला निजी लॉन्च पैड श्रीहरिकोटा में स्थापित किया। इसरो ने पहले निजी रॉकेट का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण श्रीहरिकोटा से किया। आंध्र प्रदेश सरकार ने पाठ्य पुस्तकों में फातिमा शेख पर एक पाठ शामिल किया है और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आंध्र प्रदेश में नए आईआईएफटी परिसर का उद्घाटन किया। इतना आप आंध्र प्रदेश के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रेलवे बोर्ड के चेयरमैन एंड सीईओ कौन बने हैं? तो अभी अनिल कुमार लाहोटी रेलवे बोर्ड के चेयरमैन एंड सीईओ बने हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं अनिल कुमार लाहोटी, ये मध्य रेलवे के पूर्व महाप्रबंधक हैं और अब ये रेलवे बोर्ड के चेयरमैन एंड सीईओ बन गए हैं। अच्छा, अभी एयर इंडिया के कम लागत वाले एयरलाइन व्यवसाय का प्रमुख आलोक सिंह को नामित किया गया। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का अध्यक्ष दिनेश कुमार शुक्ला को नियुक्त किया गया। पीटी उषा को संसद के ऊपरी सदन में उपाध्यक्ष के पैनल में नामित किया गया और कार्डियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष डॉक्टर पेसी रथ चुने गए हैं। ये अभी रिसेंट अपॉइंटमेंट है, ये आपको याद रखने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राइट बैक जॉर्ज कोहेन का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो राइट बैक जॉर्ज कोहेन ये एक फुटबॉलर थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इंग्लैंड के 1966 के वर्ल्ड कप के विजेता थे राइट बैक जॉर्ज और इनका अभी तिरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रेन ईटिंग अमीबा से किस देश में पहली मृत्यु हुई है? तो ब्रेन ईटिंग अमीबा, इससे अभी साउथ कोरिया में पहली मृत्यु दर्ज की गई। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ब्रेन ईटिंग अमीबा ये अक्सर नदी या तालाब में नहाते समय नाक के थ्रू माइंड में प्रवेश करता है और जब ये माइंड में प्रवेश कर जाता है तो पंद्रह दिन के बाद असर दिखाना शुरू करता है। लगभग पंद्रह दिन के बाद इसके सिम्टम आते हैं। सिम्टम आने के तीन या चार दिन के बाद व्यक्ति का डेथ हो जाता है। तो ये ब्रेन ईटिंग अमीबा, इससे अभी पहली डेथ साउथ कोरिया में हुई है। अब साउथ कोरिया, तो ये है मैप में साउथ कोरिया। साउथ कोरिया की कैपिटल क्या है? सियोल। साउथ कोरिया की करेंसी क्या है? South Korean won. और साउथ कोरिया के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? यू सुक योल। ये साउथ कोरिया के अभी नए राष्ट्रपति बने हैं। अच्छा, अभी ओशनिक सिटी नामक तैरता हुआ शहर साउथ कोरिया में स्थापित किया जा रहा है। स्पेस एक्स ने साउथ कोरिया के सैन्य उपग्रह एनासिस टू को सफलतापूर्वक लॉन्च किया और अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नूरी साउथ कोरिया ने लॉन्च किया है। अच्छा, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? तो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को थर्टी एट्थ पैरेलल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे एफ एस एस ए आई में मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया? तो अभी गंजी कमला वी राव को F S S A I में मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं गंजी कमला वी राव, ये 1990 बैच के आईएएस अधिकारी हैं और अब ये एफएसएसएआई के सीईओ बने हैं। अच्छा, अभी डब्ल्यू एच ओ ने सर जेरेमी फरार को मुख्य वैज्ञानिक नामित किया। जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश दासी रावस्तान को नियुक्त किया गया। टीटीएफआई की पहली महिला अध्यक्ष मेघना अहलावत चुनी गई हैं। नाबार्ड के नए अध्यक्ष के रूप में साजी केबी को नियुक्त किया गया और भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड के नए सीएमडी केबी सुरेश कुमार बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश के किस शहर में अटल स्मारक बनेगा? तो अटल बिहारी वाजपेयी जी की जन्मस्थली थी ग्वालियर, यहाँ पे अभी अटल बिहारी वाजपेयी जी का स्मारक बनेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये मध्य प्रदेश में बनेगा तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल, और भोपाल में है भोजताल। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई सी पटेल। अभी भारत के पहले और विश्व के दूसरे इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन इंदौर में किया गया। मध्य प्रदेश सरकार ने पेसा कानून लागू किया है। भोपाल रेलवे स्टेशन को four star eight right station का प्रमाण पत्र मिला है। दुनिया की पहली वैदिक घड़ी अभी उज्जैन में लगाई जाएगी। पाँचवें Khelo India youth games Madhya Pradesh में आयोजित किए जाएँगे और मध्य प्रदेश हिंदी में मेडिकल और इंजीनियरिंग की शिक्षा देने वाला पहला राज्य बना है। अच्छा, मध्य प्रदेश की बात है तो मध्य प्रदेश में कान्हा, बांधवगढ़, माधव, संजय, पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क हैं। ये मध्य प्रदेश के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति को 11 साल की सजा सुनाई गई है? तो अभी मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामीन को भ्रष्टाचार के आरोप में 11 साल की सजा सुनाई गई। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामीन और इन्हीं को 11 साल की सजा सुनाई गई है। अब मालदीव, तो ये है मैप में मालदीव। मालदीव की कैपिटल क्या है? माले। मालदीव की करेंसी क्या है? मालदीवियन रुपया। और मालदीव के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? इब्राहिम मोहम्मद सोलेह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तीरंदाजी एशिया कप 2022 में पदक तालिका में कौन शीर्ष पर रहा? तो अभी तीरंदाजी एशिया कप 2022 ये 20 दिसंबर से 25 दिसंबर तक यूएई के शारजा शहर में हुआ है और इसमें पदक तालिका में अपना देश भारत टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एफएसएसएआई ने यूपी के किस जेल को खाने की गुणवत्ता के लिए 5 स्टार रेटिंग दी है? तो अभी एफएसएसएआई ने उत्तर प्रदेश की बुलंदशहर जेल में खाने की गुणवत्ता के लिए इसे 5 स्टार रेटिंग दी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब ये उत्तर प्रदेश की दूसरी जेल बन गई है जिसे खाने की गुणवत्ता के लिए एफएसएसएआई ने 5 स्टार रेटिंग दी है। इससे पहले फर्रुखाबाद जेल को 5 स्टार रेटिंग मिल चुकी है। अब एफएसएसएआई यानी कि food safety and standards authority of India, इसकी स्थापना कब हुई? 2008 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और अब इसके अभी सीईओ बने हैं गंजी कमला बे राव।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में छठी एलीट राष्ट्रीय महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप में लवलीन बोरगोहेन ने कौन सा पदक जीता है? तो अभी छठी एलीट राष्ट्रीय महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप में लवलीना बोरगोहेन ने स्वर्ण पदक जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है लवलीना बोरगोहेन और इन्होंने ही गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया के बेस्ट फूड की लिस्ट में किस देश का फूड शीर्ष पर रहा है? तो अभी टेस्ट एटलस ने दुनिया के बेस्ट फूड की रैंकिंग जारी की है। इसमें इटली का फूड टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इटली के फूड फर्स्ट नंबर पे हैं, ग्रीस के फूड सेकंड नंबर पे हैं और स्पेन के फूड थर्ड नंबर पे हैं। अच्छा, इंडियन फूड कौन से नंबर पर रहा है? तो इंडियन फूड पाँचवें नंबर पर रहा है। अब इटली टॉप पर है तो ये है मैप में इटली। इटली की कैपिटल क्या है? रोम। इटली की करेंसी क्या है? यूरो। और इटली की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? जियोर्जिया मेलोनी। कौन है? जियोर्जिया मेलोनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहां आपातकाल की घोषणा की गई? तो अभी न्यूयॉर्क में आपातकाल की घोषणा की गई है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। न्यूयॉर्क में बम चक्रवात यानी कि बॉम्बोजेनेसिस की वजह से यूएसए के प्रेसिडेंट जो बाइडन ने आपातकाल की घोषणा की है। बम चक्रवात ये क्या होता है? जब हवा का दाब 24 घंटे में 20 मिलीबार या उससे अधिक हो जाता है तो वहां पे बम चक्रवात आता है, इसे बॉम्बोजेनेसिस कहते हैं। तो अभी न्यूयॉर्क में बॉम्बोजेनेसिस की वजह से इमरजेंसी की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत किस देश की सीमा पर प्रलय बैलिस्टिक मिसाइलों को तैनात करेगा? तो अभी अपना देश भारत चीन और पाकिस्तान के बॉर्डर पर प्रलय बैलिस्टिक मिसाइलों को तैनात करेगा। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है, उपयुक्त दोनों। अच्छा, प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल ये कम दूरी की सरफेस टू सरफेस वार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइलें हैं। इनको इंडिया, चाइना और पाकिस्तान के बॉर्डर पर तैनात करेगा। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने राशन कार्ड धारकों को एक हजार रुपए पोंगल उपहार के रूप में देने की घोषणा की? तो अभी तमिलनाडु ने राशन कार्ड धारकों को एक हजार रुपए पोंगल उपहार के रूप में देने की घोषणा की। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में तीसवां एकलव्य पुरस्कार किसे मिला है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.